एज ए इंफ्रास्ट्रक्चर इंथुजियास्ट आप काफ़ी सारे चैनल्स को फॉलो करते होंगे, जहां आपने रोड इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट्स के वीडियो में अक्सर earthwork, embankment, subgrade, GSB, DLC, PQC, bitumen और कई तरीके के टर्म्स सुने होंगे। फिर स्ट्रक्चर्स की बात करें तो interchanges, piling, pile cap, pier caps, girders, deck slabs, cable stayed bridges और भी काफ़ी सारे हैं। लेकिन एक आम आदमी के लिए इन सभी टेक्निकल टर्म्स को समझना थोड़ा मुश्किल है और आप में से काफ़ी सारे लोगों ने वो कमेंट कर कर पूछा भी था। तो आज के वीडियो में हम देखेंगे आए दिन जो रोड्स बन रहे हैं हमारे देश में वो एक्चुअली कैसे बनती है और क्या क्या स्टेप्स होते हैं उन्हें बनाने के लिए, और हमारी कोशिश रहेगी आपको आसान भाषा में समझाए। लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले अगर आपके मन में कोई भी सवाल आता हो तो वो कमेंट करके ज़रूर पूछिए, क्योंकि ऐसे एडुकेटिव और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के ज़रिए आपसे जुड़ने में हमें भी अच्छा लगता है। यूजुअली इंडिया में आए दिन जो रोड्स बन रहा है उसमें दो तरीके के रोड्स दिखते हैं, एक है सफ़ेद और दूसरी है काली। सफ़ेद मतलब PQC roads और काली मतलब एसफॉल्ट रोड या आप बोल सकते हैं बिटुमिन रोड, और कोई कोई बोलते हैं टार रोड। और इसे टेक्निकल टर्म्स पे अलग करें तो पहला है रिजिड पेवमेंट और दूसरा है फ्लेक्सिबल पेवमेंट। आसान भाषा में रिजिड का मतलब समझ लीजिए जिद्दी, कठोर, सख्त या टस से मस नहीं होने वाला, और फ्लेक्सिबल मतलब मुलायम, नरम। और मिट्टी के ऊपर रोड्स का जो लेयर्स होते हैं उन्हें कंबाइंडली बोलते हैं पेवमेंट, जो लोड को ट्रांसफर करता है मिट्टी के अंदर। तो जो बिटुमिन रोड्स है वो होता है फ्लेक्सिबल पेवमेंट और जो PQC road है वो होता है रिजिड पेवमेंट। अब समझते हैं कहाँ और क्यों इन रोड्स को बनाया जाता है और कौन सी बेटर है। अगर इन दोनों टाइप के रोड्स को डिफरेंशिएट करें तो बिटुमिन रोड्स वहाँ बनाया जाता है जहाँ पे ट्रैफिक वॉल्यूम कम हो, और रिजिड पेवमेंट वहाँ बनाया जाता है जहाँ पे ट्रैफिक वॉल्यूम काफ़ी ज़्यादा होते हैं। दूसरी, बिटुमिन रोड ज़्यादा सॉफ्ट होते हैं कॉम्पेयर टू PQC pavement. तो बारिश के चलते बिटुमिन रोड्स ज़्यादा ख़राब होते हैं जहाँ PQC road कम ख़राब होते हैं। तो ज़्यादातर शहरों में जहाँ कम बारिश होते हैं, जैसे नॉर्दर्न और नॉर्थ ईस्ट साइड में आपको ज़्यादा बिटुमिन का रोड दिखेगा, और वहीं पे सदर्न और साउथ वेस्ट साइड में आपको ज़्यादा PQC का रोड दिखेगा जहाँ बहुत ज़्यादा बारिश होती है। फॉर एग्जाम्पल दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे की बात करें तो दिल्ली से गुजरात के वडोदरा तक ये एक्सप्रेसवे बिटुमिन से बनी है, जहाँ वडोदरा से मुंबई तक ये एक्सप्रेसवे PQC से बनी है।
अब ड्यूरेबिलिटी की बात करें तो बिटुमिन रोड्स की ड्यूरेबिलिटी कम है कंपेयर टू PQC roads. वहीं पे PQC road बनाने के लिए कॉस्ट भी काफ़ी ज़्यादा है कंपेयर टू बिटुमिन रोड्स। फिर मेंटेनेंस की बात करें तो बिटुमिन रोड्स की मेंटेनेंस भी काफ़ी लो है, क्योंकि कहीं पे रोड ख़राब होता है तो बस जितना ख़राब हुआ है उतने हिस्से को काट कर रिपेयर कर सकते हैं। वहीं पे PQC road पे रिपेयर करने के लिए भले ही कितनी भी छोटी खड्डे क्यों ना हो, पूरी की पूरी पैनल को काट के रिपेयर करना होता है। लेकिन क्योंकि PQC road बहुत ही कम ख़राब होता है कंपेयर टू बिटुमिन रोड्स, तो वहाँ पर भी ये कॉस्ट इफेक्टिव है। अब ड्राइविंग क्वालिटी की बात करें तो बिटुमिन रोड पे आपको बेटर राइडिंग क्वालिटी मिलती है कंपेयर टू PQC road, क्योंकि PQC road से तुलना करें तो बिटुमिन रोड की सरफेस काफ़ी स्मूथ होती है, तो फ्रिक्शन भी कम होती है वहाँ पे। और आसान भाषा में बोले तो टायर्स काफ़ी चिपक के चलती है बिटुमिन रोड्स पे। तो अभी तक आपने समझा कि यूजुअली आपको कितने टाइप के रोड्स दिखते हैं और उनके एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस क्या है। तो अब आप बताएं कमेंट करके कि आपके हिसाब से कौन सी रोड बेटर है और क्यों। अब आते हैं कि दोनों रोड्स बनती कैसे है और वो सारे टेक्निकल टर्म्स पे। कोई भी रोड बनती है तो उसकी अलग अलग लेयर्स होती है, जिसका मेन काम है layer by layer traffic load को नीचे मिट्टी में ट्रांसफ़र करना। अब इन दोनों पिक्चर को देखिए, यह है PQC road और यह है बिटुमिन रोड। अब PQC road rigid या हार्ड होने के कारण इस पे टायर लोड एक पूरे पैनल में ट्रांसफ़र होता है, जहां बिटुमिन रोड पे टायर लोड कुछ ऐसे डिस्ट्रीब्यूट होता है नीचे के लेयर्स पे। अभी Road Construction को लेयर वाइज देखें तो पहले बनता है एम्बैंकमेंट, मतलब रोड के एकदम नीचे पे आता है ये लेयर। इसे कभी एग्जिस्टिंग ग्राउंड को काट के भी बनाया जाता है तो कहीं पे फीलिंग करके। ये लेयर बेसिकली मिट्टी ही है। कभी कभी आपने देखा होगा ऐसे ऊंची ऊंची एम्बैंकमेंट और कहीं कहीं पे आपने देखा होगा नॉर्मल ग्राउंड के ऊपर भी रोड को बनाया जाता है। तो ये पता चलता है उस मिट्टी की बियरिंग कैपेसिटी को चेक करके, मतलब कितना लोड कैरी करने में सक्षम है वो ग्राउंड। अगर वहाँ का ग्राउंड सही है तो उसके बाद का लेयर होती है सबग्रेड, और ये भी मिट्टी का ही एक लेयर है। तो बेसिकली आपकी ग्राउंड कितना भी अच्छी हो, लेकिन ग्राउंड में एक स्लोप मेंटेन होना ज़रूरी है ताकि लेयर बाय लेयर वो स्लोप मेंटेन हो सके। और इस स्लोप का बेसिक नीड्स है रोड के ऊपर पानी को ना जमने दे। और जानकारी के लिए बता दे, ये एम्बैंकमेंट और सबग्रेड ही तय करती है एक रोड कितने दिन टिकने वाली है। अगर ये लेयर्स अच्छे से ना बनाई जाए तो चाहे वो बिटुमिन हो या PQC road, cracks आना तय है। तो एक तौर पे बोल सकते हैं ये एम्बैंकमेंट और सबग्रेड लेयर फाउंडेशन है इन रोड्स का। और आपको पता ही है अगर फाउंडेशन सही ना हो तो कोई भी इमारत नहीं टिकती है। और इन सभी लेयर्स का एक थिकनेस मेंटेन करा जाता है वहाँ के कंडीशन के हिसाब से।
सबग्रेड लेयर के ऊपर बनता है सब बेस लेयर, जो है GSB। GSB का मतलब है ग्रैन्युलर सब बेस, जिसमें मटेरियल का साइज काफ़ी बड़ा होता है ताकि पानी इसके थ्रू जा सके। मतलब ये लेयर बेसिकली रोड के नीचे वाटर लॉगिंग को प्रिवेंट करती है। GSB layers के ऊपर बनता है बिटुमिन रोड के लिए WMM यानी वेट मिक्स मैकडम और PQC road के लिए DLC यानी ड्राई लीन कंक्रीट। WMM और DLC दोनों ही एक सीमेंट बेस्ड लेयर है। इन दोनों ही लेयर्स का काम है ऊपरी सरफेस लेयर को बेटर स्टेबिलिटी प्रदान करना। उसके ऊपर बिटुमिन रोड के लिए आता है DBM layer यानी डेंस बिटुमिनस मैकडम, जहां PQC road के लिए आता है PQC layer मतलब pavement quality concrete. PQC road के लिए यही फाइनल रोड सरफेस लेयर होती है, जहां बिटुमिन रोड पे बेटर स्मूथनेस के लिए और एक फाइनल लेयर आती है जो है BC मतलब बिटुमिनस कंक्रीट। ये DBM layer से और ज़्यादा डेंस यानी घना होता है। ये सब कंप्लीट होने के बाद फिर आपने देखा ही होगा रोड फर्नीचर्स जैसे रोड साइनेजेस, लेन मार्किंग वगैरह वगैरह के काम करा जाता है और इसी तरीके से बनता है फाइनल रोड। तो इस पूरे प्रोसेस में और भी कई सारे स्टेजेस आते हैं, लेकिन हमने कोशिश किया आपको आसान भाषा में समझाने के लिए कि रोड बनती कैसे है। बाकी आपके और कोई सवाल हो तो आप कमेंट करके पूछ सकते हैं। और अगर आपको हमारे वीडियो से कुछ वैल्यू मिला है तो वीडियो को एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। हम मिलेंगे अपने अगले वीडियो में, देखने के लिए धन्यवाद।